तो कहानी की सुरवाद कुछ यहा से होता है कि हम रूम पे बैठे रहते हैं और अचानक आदिल आके बोलता है कि कहीं गूमने जाना है तो हमने भी उसको पूछ लिया किधर जाना है वई तो उस तरफ से कुछ ऐसा रिप्लाई आया कि कहीं दूर चलता है और टाइम हो रहा है दोपैर के तिन तो यह है इस कहानी की मेइन कैरेक्टर आदिल तो इस सफर का दूसरा किरदार से मिलिये इसका नाम है अनुपाम और हम लोग इसको प्यार से एस्थेटिक बुलाता है क्योंकि इसका थोट्स थोड़ा सा एस्थेटिक है और जनाब इन से मिलिये यह है शिवानत हमारे इस पूरे ट्रिप का एक थिसरा कैरेक्टर और इस पूरे ट्रिप का एक आकरी किरदार जो मैं खुद हूँ और मैं आज पीछे बैट के बस शूटी करने वाला था मैं मैं पीछे बैट के बस यही सोच रहा था कि कभी यह बैट के बस यही सोच रहा था के धूल मिट्टी वाला इलागा खतम होगा और हम एक अच्छे जगा पर पहुंसेंगे जो कि हैं हमारा मेंन लोकेशन मुल्सी लेक कि अच्छे बैठे बैठे तो मैं बोर हो गया था और अचानक मेरे सामने आया यह नजारा बहुत देर तक राइट करने के बाद हम लोग एक जगा पर रुखे थे और उस जगा से एक मस्ट वीव आ रहा था तो मैं अपना कैमरा दे दिया था अनुपॉम को और पोला कि मेरा एक सिनमेटिक निकालने आप बहुत निकालने पिक्ना में आप लिए फिलाल यहाप पे हम रुख हो थोड़ा से रास्पले रखे और पे अधिए पीछे निपवम के चानुपॉम अच्छो अड़ि देख़ाई जा आदे इंग हाई तो मैं आदे आदेल एंड़ेरी शिवा तो हम फोरा साहा पर बैठे हैं और यह मस्त वीव हैं पांच-दस मिनिट यहां पर रुकने के बाद हम निकल पड़े अपने मेन लोकेशन के लिए जो है मूल्शी लेक पांच-दस में लोकेशन के लिए जो हम लोग वह उपर वाले रोड चोड़ के वी नीचे आने वाले तो वी दर से उतरे एंड यह दो व्यू पांच-दस में लोग वाले जो हम यह व्यूपाइंट पर आचुक हैं और पीछे है में पूरा गूप मैं पर पूला लेता हूं यह आगे पूरा गुरुप यह पिशिवा यह पादेल यह इस अनुपम नहीं आना चाहता है कोई वाद है कोई पाद ही वाद ही मैं मिला तो आफसने बैटरी परसेंटेज तो डेड होगा लेगिन अभी हम लोगों का परसेंटेज जादा है तो अभी थोड़ा एंजिए करेंगे विवूब्स So, that's all for today's vlog, bye-bye. एड़ा, यह अपना लास्ट फूटेज बन रहा है. अब चैमेरा वी इंडिकेटर शोग करतिया है. But you can see the view. अब चैमेरा